प्यारे दोस्तों, Total Vacancy के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज के इस वीडियो के माध्यम से BTSC Anm 10709 को लेकर के एक बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी आप सभी को बताने वाला हूँ। हो सकता है बहाली में अब एक बड़ा बदलाव हो सकता है दोस्तों। अब ये बदलाव किस लिए हो सकता है सभी कुछ इस वीडियो के माध्यम से बताएँगे। जैसा कि आपको पता होगा, हमारी बिहार के संविदा एएनएम बहनें जो कि यहाँ पर सरकार तक अपनी एक मांग पहुँचा रही है, उनका यही मांग है कि उन्हें कम से कम यहाँ पर काउंसलिंग के आधार पर तैनाती किया जाए और उन्हें एग्जाम नहीं लिया जाए। और उसी के क्रम में दोस्तों आज के डेट में राज्यपाल के पास यहाँ पर समस्या पहुँचा, कैसे पहुँचा है वो भी मैं आप लोग को बताऊँगा। अब क्या अपडेट निकल सकता है वो भी मैं बताऊँगा, क्या बदलाव हो सकता है बहाली में वो भी आप लोग को अपडेट देंगे। घबराने की कोई बात नहीं है, ध्यान से सभी लोग समझिएगा। चलिए दोस्तों, सबसे पहले मेरे प्यारे दोस्तों, जानकारी देने से पहले मैं यहाँ पर धन्यवाद करना चाहता हूँ भारतीय लोक मंच पार्टी का कि जो कि हमारी एएनएम बहनें हैं उनका यहाँ पर मांग, जो भी यहाँ पर मांगे थी, उन्होंने यहाँ पर समस्याएँ थी, उन्होंने राज्यपाल तक यहाँ पर पहुँचाया। और मैं हमेशा से एएनएम के साथ ही था, जो संविदा एएनएम बहनें थी उनका साथ ही था। तो यहाँ पर सबसे पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ, उनके द्वारा ट्वीट किया गया, साथ में एक वीडियो क्लिप भी माध्यम से बताऊंगा कि क्या यहाँ पर अपडेट आया राज्यपाल के पास जो कि समस्या पहुंचा है, तो क्या चीज यहाँ पर हो सकता है वो मैं आपको बताने का प्रयास करूंगा। सबसे पहले दोस्तों बिहार के माननीय राज्यपाल यानी कि जो कि राजेंद्र विश्वनाथ, जो कि यहाँ पर उनको यहाँ पर जो कि भारतीय लोकमंच पार्टी के द्वारा सबसे पहले तो एक, एक तरीके से आप कह सकते हो सम्मानित करते हुए, कल आपको पता होगा जो कि दुर्गा पूजा है, इसी के उपलक्ष्य में यहाँ पर दुर्गा पूजा का यहाँ पर फोटो भी दिया गया, साथ में जो एएनएम बहनों की समस्याएं हैं उसे भी अवगत कराया गया। ये यहाँ पर आप लोग ट्विटर जो कि ट्वीट पढ़ सकते हो दोस्तों, और यहाँ पर नीचे आप लोग फोटो भी देख सकते हो। अब दोस्तों आप एक वीडियो क्लिप देखिए जिसके माध्यम से आप समझ पाइएगा कि क्या-क्या यहाँ पर जो कि यहाँ पर समस्याओं को बताया गया है और क्या निर्णय आ सकता है। और इसके बाद मैं आपको बताऊँगा कि अगर ये बदलाव होता है तो क्या इफेक्ट पड़ने वाला है। तो ध्यान से समझिएगा सभी अपडेट्स को दोस्तों।
माननीय राज्यपाल महोदय जी को अवगत कराया, जिसमें सबसे अभी खास समस्या है एएनएम की समस्या, एएनएम बहनों की समस्या। एएनएम बहन लोग कई दिनों से पटना के गर्दनी बाग में धरने पर थे, लेकिन राज्य सरकार और स्वास्थ्य विभाग के अधिकारियों ने संज्ञान तक नहीं लेना लेना उचित नहीं समझा। उसके बाद काफी सोचने और समझने के बाद लोकमंच परिवार ने डिसीजन किया कि जाकर मिला जाए। जब हम लोगों ने उनसे मुलाकात की तो उन्होंने पूरी बात विज्ञान से बताई। उन्होंने बताया कि 2015 में हम लोगों की बहाली हुई, उसके बाद 2018 में नियमावली बनाई गई जिसमें कहा गया कि काउंसलिंग कर कर आप लोगों का परमानेंट कर दिया जाएगा। लेकिन सरकार बदलने के बाद बिहार के स्वास्थ्य मंत्री, उप मुख्यमंत्री आदरणीय श्री तेजस्वी यादव जी का पद ग्रहण करने के बाद जो है पदभार संभालने के बाद उस नियमावली को रद्द करके 2023 नियमावली बनाया गया, जिसके अनुसार कहना है इन लोगों का वर्तमान बिहार सरकार का, महागठबंधन सरकार का कहना है कि आप एग्जाम दीजिए, उसके बाद पास कीजिए, तभी परमानेंट होगा। जबकि कई एएनएम बहन लोग ऐसी हैं जिनकी चार पाँच साल ही नौकरी ब-, मतलब नौकरी बची है और उम्र हो जाएगी और खुद ही वो बाहर हो जाएंगी। लेकिन यहाँ सबसे बड़ी बात है कि जब पुराने नियमावली से पुराने एएनएम बहनों को बहाल किया जाए, काउंसलिंग कराकर उनको बहाल कर दिया जाए और जो नए एएनएम बहाल होंगे उनको 2023 नियमावली से बहाल की जाए। सिंपल सी बात है, जिसको राज्य सरकार को लोकमंच ने जो है पत्र के माध्यम से भी बतलाया, उप मुख्यमंत्री जी को भी और मुख्यमंत्री जी को भी।
तो प्यारे दोस्तों, जैसा कि आपने समझा कि यहाँ पर हमारे जो कि बिहार के राज्यपाल हैं, उनके पास जो Anm का समस्या है वो पहुँच चुका है। मैं पहले ही बता देना चाहता हूँ, घबराने की बात नहीं है। बहुत सारे लोग अब कहेंगे कि सर हम तो एग्जाम का तैयारी कर रहे थे। देखिए, मैं पहले ही बता देना चाहता हूँ, और मैं आज से नहीं काफ़ी समय पहले से ही सरकार से भी दरख्वास्त कर रहा हूँ, जो हमारी संविदा Anm बहनें हैं उन लोगों को काउंसलिंग के आधार पर किया जाए। देखिए, काउंसलिंग के आधार पर इन लोगों को किया जाता है दोस्तों, तो इन लोगों के लिए भी जो कि बढ़िया रहता है। साथ में जो फ्रेशर कैंडिडेट्स हैं, फ्रेशर जो कि या जिनके पास कोई भी एक्सपीरियंस नहीं है, उन लोगों को काउंसलिंग लेकर के यहाँ पर, सॉरी यहाँ पर एग्जाम लेकर के तैनाती किया जाए। ये ही ज्ञापन एक तरीके से यही पत्र, इसी प्रकार से पत्र यहाँ पर जो कि एक तरीके से आप बोल सकते हो राज्यपाल को सौंपा गया है, जहां पर कि नए जो भी स्टूडेंट्स हैं उन लोगों का परीक्षा लीजिए, लेकिन जो पुराने हैं उन लोगों को तो कम से कम यहाँ पर आप लोग जो कि यहाँ पर काउंसलिंग के आधार पर कीजिए। ये ज्ञापन सौंपा गया है, यानी कि आप लोग समझ लीजिए जो भी फ्रेशर कैंडिडेट से आप लोग का एग्जाम होगा तो एग्जाम होगा तो आपको तैयारी में जुट जाना है। तैयारी कैसे करना है आप सभी को मैं बता देना चाहता हूं। हमारे तरफ से आप सभी के लिए मंजिल बैच भी जारी है, जिसके लिए आपको केवल उन एक सौ उनचास रुपये दिया जा रहा है और आपका जो BTSC का सिलेबस है उसके अनुरूप पढ़ाया जाएगा। साथ ही में दोस्तों हम लोग आप, आपके लिए आ, सेट भी तैयार कर चुके हैं। सेट यानी कि जो एग्जामिनेशंस में आपका सीबीटी एग्जाम में पूछने का बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल होते हैं, जो कि आप मानिए चलिए आपका 80 टू 90% मैच करेगा, यानी कि क्वेश्चंस आप सभी का यहीं से आने वाला है। तो यहां पर सेट भी हमारे द्वारा तैयार कर लिया गया है, जहां पर कि मात्र, जी हां दोस्तों, मात्र निन्यानवे रुपए में आपको 10 सेट दिए जाएंगे और हर एक सेट में आपको 100 क्वेश्चंस देखने को मिल सकते हैं। अब आप में से कई सारे लोग सोच रहे होंगे कि सर इस, आ, इसे परचेस कैसे करना है, चाहे वो मंजिल बैच हो, चाहे वो यहाँ पर हमारा पीडीएफ जो भी वीवीआई क्वेश्चंस हो या फिर सेट हो, वो कैसे हम लोग परचेस कर सकते हैं। तो परचेस करने के लिए कुछ नहीं, आपको यहाँ पर मैं एक नंबर डायल कर रहा हूँ, आप इसे नोट कर लीजिए, seven six three one three nine eight two six one. जी हाँ दोस्तों, जो कि यहाँ पर छिहत्तर इकतीस उनचालीस बेरासी इकसठ, इस पर आपको केवल व्हाट्सएप करना है और आपको जो चाहिए, यानी कि अगर आपको मंजिल बैच चाहिए तो मंजिल बैच की रिगार्डिंग में आप बात कर सकते हो। अगर आपको पीडीएफ नोट्स चाहिए या फिर जो भी आपको, जैसा कि मैं बता रहा हूं, सेट चाहिए तो सेट आपको यहां पर से ले सकते हो। यहां पर से देखिएगा तो एक सेट आपको करीबन दस रुपए के करीबन पड़ रहा है दोस्तों। और ये केवल सेट नहीं है, यहां पर तो 100 क्वेश्चंस का आंसर भी मिलेगा।
साथ में वो सभी सौ क्वेश्चंस को एकदम एकदम डिटेल्स में आपको समझाया जाएगा कि पहले का दूसरा होगा क्यों। अब इसका भी यहाँ पर रीजन बताया जाएगा और बहुत ही आसानी से आपको तैयारी कराई जाएगी। तो जो भी स्टूडेंट्स लेना चाहते हैं आप सभी ले सकते हैं। बाकी अब देखिए क्या होता है, अब राज्यपाल तक भी ये समस्या पहुंच चुका है, ये बात यहाँ पर गया है। अब जैसे ही कोई जानकारी मुझे प्राप्त होता है मैं आपको बता दूंगा। निश्चित रहेगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल नोटिफिकेशन को ऑल सेट जरूर लोड करिएगा। मिलते दोस्तों कोई में, तब तक के लिए बाय, धन्यवाद।